देखिए, हिमाचल प्रदेश में जो हमारे पास फिलहाल जो ओवरऑल सीजनल मानसून की बारिश देखेंगे वो माइनस थर्टी परसेंट चल रही है, तो कह सकते हैं काफ़ी कम चल रही है हमारे पास। और अगर हम रेनफॉल 24 आवर्स की बात करते हैं तो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में हैवी रेनफॉल रिपोर्ट हुआ, जहां पर आपके पास 67 mm के आसपास रेनफॉल रिपोर्ट हुई है। बाकी और जगह पर जो भी है लाइट से मॉडरेट रेनफॉल रिपोर्ट की गई है। और ये सिचुएशन हमारे पास बीते 24 घंटे में और ओवरऑल मानसून की रही है।
सर, आने वाले दिनों के लिए मौसम कैसा रहेगा प्रदेश में?
देखिए, प्रदेश में अगर आने वाले दिनों की बात करते हैं तो आज और कल इक्का दुक्का जगहों पर हमारे पास हैवी रेनफॉल आने के चांसेस हैं, जो कि आप कह सकते हैं मंडी और हमीरपुर या फिर कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के आसपास आ सकता है। और लेकिन उसके बाद जो है सात तारीख को जो मानसून ट्रफ है, जो कम दबाव की लाइन है, जो कि अभी राजस्थान से होते हुए बंगाल तक जा रही है, वो हमारे पास नॉर्थ की तरफ शिफ्ट करने के चांसेस है। तो वो फिर से हमारे पास पंजाब और हिमाचल प्रदेश के आसपास से होते हुए बे ऑफ बंगाल में जाएगी, तो जो मानसून की लाइन है वो नॉर्थ की तरफ शिफ्ट करेगी, तो जिसके चलते हमारे पास पूर्वी हवाओं का प्रभाव फिर से सात तारीख में बढ़ने के चांसेस हैं। और साथ में एक साइसर भी हमारे पास बनने के चांसेस है जो कि पंजाब के आसपास रहेगा। तो जो दो सिस्टम हमारे पास सात तारीख के आसपास डेवलप होंगे, जो कि हिमाचल प्रदेश के वेदर को इफेक्ट करेंगे। तो इसके चलते जो पूर्वी हवाएं आएंगी, थोड़ी साउथ वेस्टर्ली हवा रहेंगी, तो हिमाचल प्रदेश में heavy to very heavy rainfall होने की संभावनाएं आप कह सकते हैं कि कांगड़ा, हमीरपुर और चंबा और कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के आसपास बन सकती है। और इस समय हमने सात तारीख से लेकर के आठ तारीख के मध्य तक हमने जो है ऑरेंज अलर्ट जारी किया हुआ है।
जी, तो ये जो बारिश अभी आप कह रहे हैं ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है, सरकार के साथ कोऑर्डिनेट कर दिया गया है, कोई फ्लैश फ्लड की वार्निंग इशू की गई है?
देखिए, हमारे पास जो है इस समय जो है जब heavy to very heavy rainfall हम देते हैं तो उस समय इस तरह की सिचुएशन, चूंकि मानसून टाइम है तो इस तरह की संभावनाएं बनी रहती है, उस तरह के हम लोग अभी अलर्ट इशू करने जा रहे हैं।
जी, तो एडवाइजरी किस तरह की जारी की गई फ्लैश फ्लड वगैरह की, या जैसे हम देख रहे हैं फॉग भी काफ़ी?
देखिए, फिलहाल तो हमारे पास ये कुछ जगहों पर फॉग है और ज़्यादातर जगहों पर क्लाउडीनेस है, जिसके चलते हमारे पास शिमला शहर में और आसपास के एरिया में हल्की फुल्की बारिश इस समय हो रही है। और बाकी फ्लैश फ्लड के लिए गाइडेंस हम लोग इशू कर रहे हैं।
सर, अभी तक मानसून की बात की जाए, किस तरह का मानसून रहा, कितने बारिश जो है ना रिकॉर्ड की गई, क्या मानसून सामान्य चल रहा है या कम?
देखिए, ओवरऑल अगर हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो आज की डेट में वो माइनस थर्टी परसेंट है, तो फिलहाल जो नॉर्मल रेनफॉल है उससे काफ़ी कम चल रहा है।
जी, तो एडवाइजरी किस तरह की जारी की गई फ्लैश फ्लड वगैरह की, या जैसे हम देख रहे हैं फॉग भी काफ़ी?
देखिए, फिलहाल तो हमारे पास ये कुछ जगहों पर फॉग है और ज़्यादातर जगहों पर क्लाउडीनेस है, जिसके चलते हमारे पास शिमला शहर में और आसपास के एरिया में हल्की फुल्की बारिश इस समय हो रही है। और बाकी फ्लैश फ्लड के लिए गाइडेंस हम लोग इशू कर रहे हैं।
सर, अभी तक।
तक मानसून की बात की जाए, किस तरह का मानसून रहा, कितने बारिश जो है ना रिकॉर्ड की गई, क्या मानसून सामान्य चल रहा है या कम?
देखिए, ओवरऑल अगर हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो आज की डेट में वो माइनस थर्टी परसेंट है, तो फिलहाल जो नॉर्मल रेनफॉल है उससे काफ़ी कम चल रहा है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।